हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। कैसे हैं आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से ग्रो करते होंगे। YouTube channel smart fish farming में आप सभी का स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आप सबको ग्रास कार्प मछली का एक ऐसा भोजन आप बताएंगे जिसे ग्रास कार्प मछली बहुत चाव से खाती भी है और ख़ास करके ठंडियों में भी उसे वो खाती है और उसे हम आसानी से अपने ही तालाब पे, अपने ही फार्म पे उगा सकते हैं बहुत ही कम लागत में। तो किसान भाइयों, उस चीज़ का नाम है Azolla. Azolla को हरे चारे में गिना जाता है, जिसे मवेशियों को खिलाया जाता है, जैसे गाय भैंसों को खिलाया जाता है। तो Azolla की फार्मिंग होती है, यानी Azolla का अपने फार्म पे ही उत्पादन किया जाता है। उसके लिए बहुत सारी दिक्कत नहीं आता, बहुत आसानी से आप Azolla को अपने तालाब पे उगा सकते हैं, जिससे कि ग्रास कार्प मछली खा करके उसकी अच्छी ग्रोथ, खिला करके अच्छी ग्रोथ ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आप सबको बताएंगे कि Azolla की फार्मिंग कैसे करें, इसमें कितना प्रोटीन होता है, इसको खिलाने से क्या बेनिफिट होता है, कौन-कौन सी मछली इसको खाती है, किस तरीके से इसको अपने फार्म पे उगाया जा सकता है, ये सारी चीज़ें हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। तो किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको वीडियो के माध्यम से मछली पालन से संबंधित इसी तरह नई-नई जानकारियां आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। चैनल के एक छोटे से इंट्रो के बाद फिर आपको हम डिटेल से बताते हैं कि Azolla की फार्मिंग अपने ही तालाब पे कैसे करें। तो किसान भाइयों, चलिए हम आपको इस वाइट बोर्ड पे बताने की कोशिश करते हैं कि Azolla की फार्मिंग अपने ही तालाब पे कैसे हम कर सकते हैं। तो Azolla क्या होता है, ये हरा चारा होता है जो आप सबको मैंने पहले ही वीडियो में बताया है। Azolla आप चित्र में, वीडियो पे चित्र में देख सकते हैं कि Azolla यही होता है। और आपको अच्छी तरीके से और देखना तो यूट्यूब पे आप Azolla करके सर्च भी कर सकते हैं, गूगल पे सर्च कर सकते हैं, आपको Azolla दिख जाएगा। तो सबसे पहले बता दें, Azolla में जो मछलियों का सबसे मेन विटामिन होता है प्रोटीन, तो Azolla में प्रोटीन की मात्रा होती है 30 से 35 परसेंट, तीस से 35 परसेंट प्रोटीन होता है। ये एक हरा चारा है, इसमें प्रोटीन के अलावा इसमें भी बहुत सारी चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे कि एमिनो एसिड, जैसे कि amino acid, vitamin, amino acid और vitamin, vitamin B six, vitamin B twelve और, और vitamin B two kerosene, B two carotene. और उसके बाद शरीर के ग्रोथ के लिए भी बहुत सारी चीज़ें पाई जाती है, जैसे कि potassium, potassium, phosphorus, magnesium, magnesium और उसके बाद, उसके बाद लोहा, इस तरीके की बहुत सारी ऐसे विटामिन्स, प्रोटीन्स पाई जाती हैं जो शरीर के ग्रोथ के लिए बेस्ट होता है, मवेशियों के ग्रोथ के लिए। लेकिन अगर इसे मछली भी खाए, खास करके ग्रास कार्प मछली, तो उसका भी ग्रोथ बहुत अच्छे से होगा ग्रास कार्प मछली का। तो अब इसके फार्मिंग के बारे में बताते हैं, जो हम लोग के लिए मेन काम की चीज़ें हैं। तो उसके लिए ये मान लीजिए पाउंड है, इसमें हमको फार्मिंग करनी है। अब ये पाउंड कितना है, मान के चलिए आपका 120 स्क्वायर फीट का पाउंड है, ठीक है। ये पॉलिथीन पाउंड भी हो सकता है, नेचुरल पाउंड भी हो सकता है, रास भी हो सकता है, बाफ्लॉक भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। बस इसमें आपको मिनिमम सिक्स इंच पानी रहना चाहिए, सिक्स इंच आपको पानी चाहिए। ऊपर से आप इसे पॉलिथीन भी लगा सकते हैं। सिक्स इंच पानी रहना चाहिए, इस पर धूप पड़ना चाहिए। आप अगर 120 स्क्वायर फीट का तालाब है तो आप इसमें थ्री के जी Azolla आप पर डे हार्वेस्ट कर सकते हैं। थ्री के जी Azolla आप पर डे इतने एरिए में हार्वेस्ट कर सकते हैं। अब इसको करना क्या है, अब इसमें देखिए 120 स्क्वायर फीट का वो रहा, तो इसमें आपको कौन-कौन सी चीज़ें लेनी है। सबसे पहले उपजाऊ मिट्टी, उपजाऊ मिट्टी अगर 120 फीट का तालाब है तो 5 केजी। अब उपजाऊ मिट्टी क्या होता है ना, जो, जहाँ पे धान वगैरह अच्छी तरीके से होती है तो ऊपर की जो मिट्टी होगी वही लीजिएगा। और उपजाऊ मिट्टी कैसा रहेगा, छनी हुई, मैंने एक वीडियो में बताया है, छनी हुई उपजाऊ मिट्टी छनी हुई, इसको ले लीजिए। और दूसरा ले लीजिए पाँच के जी, पाँच के जी गोबर, पाँच के जी गोबर, यहाँ लिख दे रहे हैं हम ताज़ा गोबर, ताज़ा पाँच के जी ताज़ा गोबर। उसके बाद तीसरा पचास ग्राम सिंगल सुपर फास्फेट, पचास ग्राम सिंगल सुपर फास्फेट। अब क्या करना है, इन तीनों को एक बाल्टी ले लीजिए। मान लीजिए आपका ये बाल्टी है, ठीक है, इस बाल्टी में आप उपजाऊ मिट्टी और गोबर और सिंगल सुपर फास्फेट, इन तीनों को थोड़ा सा पानी मिला करके खूब अच्छे से मिक्स कर लीजिए, ठीक है। मिक्स करने के बाद आप इसमें कम से कम सिक्स इंच पानी भरिए। ये सिक्स इंच ये रहना चाहिए पानी, ठीक। सिक्स इंच पानी भरने के बाद इसको क्या करिए, चारों तरफ से तालाब में ये मिला हुआ चीज़ को आप उसमें डाल दीजिए तालाब में। अब तालाब में डालने के बाद फिर आपको क्या करना है, Azolla का आपको सीड लाना है। सीड कितना लाना है, मिनिमम टू के जी, मैक्सिमम आप कितना भी डाल सकते हैं। मिनिमम अगर टू के जी सीड अगर इसमें डालते हैं और प्रॉपर धूप पड़ता है, इसमें फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है, तो ये आपका पंद्रह दिन में, पहले दिन मैक्सिमम आपका पंद्रह दिन पर ये पूरे तालाब को, Azolla पूरे तालाब को छेक लेगा। अब इसमें से आप पर डे दो से तीन के जी, दो से तीन के जी Azolla आप पर डे इतने एरिए से हार्वेस्ट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ठीक है। और देखिए Azolla के लिए प्रॉपर धूप होना चाहिए। ठंडियों में इसका ग्रोथ अच्छा नहीं होता। अगर आपका टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड से अपर है तो इसका ग्रोथ बहुत अच्छे से होता है। और अगर 30 डिग्री से 30 डिग्री सेंटीग्रेड से 35 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में तापमान रहता है तो जान लीजिए ये आपका Azolla इतने एरिए में हर एक हफ्ते से 10 दिन में डबल का डबल होता जाएगा। यानी कि हार्वेस्टिंग जो आ, दो के जी तीन के जी करेंगे वो तीन के जी चार के जी हार्वेस्टिंग कर सकते हैं अगर टेम्परेचर 30 डिग्री से 35 डिग्री सेंटीग्रेड रहा तो।
अब मान लीजिए इस हिसाब से हम कर रहे हैं, इसमें हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, और फिर जब मान लीजिए हमारा ये किए हुए 20 दिन हो गया, 20 डेज, 20 डेज पे आपको क्या करना है, ये सारी चीज़ें पानी वगैरह को चेंज कर देना। मिट्टी जो भी चीज़ें हम लोग घोल वगैरह के मिला है, अगर हम पॉलिथीन में कर रहे हैं तो सारी चीज़ों को चेंज कर कर देना है। अब चेंज करने के बाद क्या करना, फिर से नई चीज़ें, उपजाऊ मिट्टी, 5 केजी गोबर, 50 ग्राम सिंगल सुपर फास्फेट फिर से मिक्स करना। अगर आप इसको 240 स्क्वायर फीट में, 250 स्क्वायर फीट में करते हैं तो ये दूना कर, यानी कि आप जितने एरिया में करते हैं उस हिसाब से ये इन चीज़ों को दुगना कर सकते हैं। और कोई कंपलसरी नहीं है कि हमने जितना बताया है उतना ही आपको डालना है, ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। अगर 4 केजी गोबर डालेंगे, ऐसा नहीं कि इसमें Azolla ही नहीं होगा। अगर 6 केजी गोबर डालेंगे तो ऐसा नहीं कि इसमें Azolla नहीं होगा। इसी हिसाब से अगर उपजाऊ मिट्टी कम बेसी हो गया तो भी चलेगा, पानी अगर 5 इंची रहा तो भी चलेगा और 10 इंची रहा पानी तो भी चलेगा। ये एक आइडियल है कि इतना आप एक रेशियो है कि इतने रेशियो में आप इसमें Azolla को डालिए, ठीक। अब जान लीजिए आपका उत्पादन हो रहा Azolla. अब बात आई ग्रास कार्प को खिलाने की। तो मान लीजिए ये आपका तालाब है, ध्यान से देखिए, ये आपका पाउंड है, ठीक है, और आपके पाउंड में थोड़ी बहुत ग्रास कार्प है। तो आप सोचते हैं कि उनको ग्रास कार्प मछली को खूब अच्छी तरीके से खिला दें, तो इसमें से 4 केजी 5 केजी हार्वेस्ट किए और इसमें डालें। तो आपको डर है, आपको डर है कि कहीं Azolla मेरे तालाब में पूरी तरीके से छेक ना ले, भर ना जाए, क्योंकि देखिए Azolla का पॉजिटिव गुण तो है लेकिन निगेटिव भी है। ये पानी में उपस्थित ऑक्सीजन की मात्रा को जो पोषक तत्व रहते हैं पानी में, उन सभी को ये एब्जॉर्ब कर लेता है, सोख लेता है। तो इसे तालाब में डायरेक्ट नहीं उगाना है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो आप सोच रहे हैं पूरे तालाब में फैल जाएगा तो बाकी मछलियों के लिए दिक्कत होगा। तो एक बांस की फट्टी लाइए, बड़ा बड़ा करके पतला पतला बांस लाइए। उस बांस को देखिए, ये आपका देखिए ये ऊपर से हम आपको दिखा देते हैं, ये आपका बांध है। अब इस बांध से एक फट्टी इधर जोड़िए, यहाँ से यहाँ एक पट्टी का टांका मारिए, इधर जोड़िए, फिर यहाँ एक पट्टी, एक फट्टी का टांका मारिए, इधर जोड़िए, ठीक है। इधर से आपका बांध है। अब ये यानी <coughs> चारों तरफ से घिर गया। इसमें आप Azolla को छोड़ दीजिए, इसमें आप Azolla को छोड़ दीजिए, ये इधर उधर नहीं जाएगा। मान लीजिए जितना ग्रास कार्प को खाना होगा वो नीचे से आएगी, यहाँ से खा लेगी, इधर उधर नहीं जाना पड़ेगा, चाहे एक दिन चले चाहे दो दिन चले। वैसे छोड़ देंगे पूरे तालाब में फैल जाएगा, कहीं डर रहेगा कि पूरे तालाब में फैल ना जाए अगर ग्रास कार्प नहीं खाती है तो।
और किसान भाई, जब आप 20 दिन में इसकी पानी चेंज करें तो उससे जो मिट्टी पानी निकलता है उस मिट्टी को आप फेंके नहीं, उस मिट्टी को आप अपने घर पर यूज कर सकते हैं। कहाँ यूज कर सकते हैं? जैसे कि फूल पौधे, खेतों में, और भी ये जान लीजिए एक तरह से खाद ही रहता है ना, तो उस खाद को फेंकिए ना, उस खाद को आप अपने हर 20 दिन 25 दिन पे चेंज करिए, फूल पौधे खेतों में आप उसे यूज करते रहिए, आपको वो अलग से बेनिफिट देगा। तो यही है किसान भाइयों Azolla. और देखिए सीड की जहां बात है, आप फ्रेश वाटर से अगर जा करके सीड ले लेंगे तो बहुत अच्छी है, अच्छी बात है। अगर आपके आसपास मिल जाए तो आप सर्च करिए, आपके आसपास ज़रूर Azolla कहीं ना कहीं मिल जाएगा। लेकिन अगर सीड आपको आसपास नहीं मिलता है तो आप अमेजॉन, फ्लिपकार्ट साइटों से, ऑनलाइन जो साइटें हैं आप उन साइटों से मंगा सकते हैं। लेकिन जो ग्रोथ आपका फ्रेश वाटर से लेकर के आएंगे वो होगा, वो अमेजॉन वगैरह जो मंगाएंगे वो नहीं होता है। तो किसान भाई यही है Azolla का इंट्रोडक्शन। Azolla ऐसे होता है, ये ग्रास कार्प बहुत अच्छे से खाती है। Thirty to thirty five percent protein होता है, यानी कि हमारा जो अट्ठाईस चार एम एम का फीड होता है उसके बराबर, उससे प्लस उससे ज़्यादा प्रोटीन इसमें होता है। तो किसान भाइयों आशा करते हैं कि ये वीडियो देख करके आपको Azolla के बारे में समझ में आ गया होगा कि Azolla क्या होता है, उसमें कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं और Azolla की फार्मिंग कैसे करें। तो किसान भाइयों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे YouTube channel Smart Fish Farming को सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे चैनल पे आपको मछली पालन से संबंधित हर वो छोटी बड़ी जानकारी मिलेगी जिसे मछली पालन में जिसकी आवश्यकता होती है। और किसान भाई अगर आप मछली पालन की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्प्ले के बगल में मिल जाएगा, हम आपको बता भी देते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है six three eight six zero eight two seven zero four, यानी हिंदी में तिरसठ छियासी जीरो बयासी सात सौ चार। और किसान भाइयों अभी के लिए आपसे विदा लेते हैं। कल एक मछली पालन से रिलेटेड नई जानकारी लेकर के आप सबके सामने फिर उपस्थित होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।